इस फिल्म का नाम है Dampyr. सबसे पहले मैं इसका मतलब बता देती हूँ। अब जैसे vampires होते हैं, इंसानों का खून पीने वाले, उनको मारने वालों को Dampyr कहते हैं। ये vampires के दुश्मन होते हैं, इसीलिए उनका शिकार करते हैं। फिल्म की शुरुआत होती है काफी वीरान जगह को दिखाने से, जिसमें एक औरत की तबीयत खराब हो रही थी क्योंकि उसका बच्चा पैदा होना था। वो यहाँ रो रो कर अपने हस्बैंड का नाम पुकार रही होती है, जिसके बाद हमें औरत का हस्बैंड दिखाया गया जो घोड़े पर सवार होकर तेजी से जंगल में भाग रहा था क्योंकि वो इस तरफ अपने घर ही आ रहा था। वो लॉर्ड ऑफ द नाइट था, जिसे एक फाइटर वॉरियर योद्धा भी कहते हैं, जो लड़ने में काफी माहिर होते हैं। उनके पास ताकतें भी होती हैं। अब उसकी वाइफ के साथ तीन औरतें और भी थी जो नहीं चाहती थी कि लॉर्ड ऑफ द नाइट यहाँ अपनी वाइफ के पास आए। उनमें से एक को जैसी एहसास हुआ कि वो घर के करीब है, फौरन बोल उठी कि वो आ रहा है। ये कहते ही वो जादू करने लगी। उसका जादू पूरा होते ही घर के चारों तरफ नीले रंग की रोशनी उठना शुरू हो जाती है और वहाँ एक कवर बन जाता है जिससे वो अंदर नहीं आ पाएगा। लेकिन तभी बाहर लॉर्ड ऑफ द नाइट पहुँच गया, जिस बीच बच्चा पैदा हो जाता है, लेकिन बदकिस्मती से उसकी माँ की मौत हो जाती है। तब उनमें से एक औरत बच्चे को हाथ में उठा लेती है। इस वजह से लॉर्ड ऑफ द नाइट को गुस्सा आ गया। वो जोर से चिल्लाता है, अपनी ताकत को इस्तेमाल करने लगा। उसके अंदर से भी लाल रंग की खतरनाक रोशनी निकलने लगी, जिससे वो कवर टूट गया। लॉर्ड ऑफ द नाइट अपनी ताकत से औरतों पर हमला करने लगा, पर वो दोबारा से कवर बनाकर अपनी जान बचा लेती है। अब लॉर्ड ऑफ द नाइट तीनों से कहता है कि मेरा बच्चा मेरे हवाले कर दो। वो जवाब देती है कि अभी नहीं दे सकते, इसके जवान होने तक हम इसे अपने पास रखेंगे जब तक कि अपने फैसले लेने के लायक नहीं हो जाता। अब ये बच्चा क्योंकि लॉर्ड ऑफ द नाइट का बेटा था, इसीलिए Dampyr पैदा होता है, यानी अपने बाप की ही तरह इसके पास भी जादुई ताकतें होंगी, जिस वजह से ये बहुत ताकतवर होगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होकर आता है कुछ सिपाहियों पर जो एक शहर में इन्वेस्टिगेशन करने आए थे, पर शहर का तो बुरा हाल हुआ पड़ा था, जैसे ये जगह कोई कब्रिस्तान हो, क्योंकि हर जगह लाशें ही लाशें बिखरी पड़ी थी और तो और उनको बहुत बुरी तरह बेरहमी से मारा गया था। तो सारे सिपाही अपने काम पर लग जाते हैं, यानी इन्वेस्टिगेशन करने में। ये वहाँ से एक बिल्डिंग में आए, पर वहाँ भी लाशों के ढेर लगे हुए थे। तभी अचानक पीछे से एक बूढ़ा आदमी आकर खड़ा हो जाता है, जिस पर एकदम ये सारे गन पॉइंट कर देते हैं। लेकिन बूढ़ा आदमी तो बहुत ज्यादा डरा हुआ था। वो कहता है कि यहाँ पर एक शैतान आया था, यानी वैम्पायर, और उसने ही इन सबको बुरी तरह मार दिया। उसने इन सबको गाजर मूली समझकर काट डाला। इसीलिए अब तुम्हें यहाँ Dampyr को बुलाना होगा, क्योंकि वही उन शैतानों vampires को खत्म कर सकता है। पर उनमें से एक सिपाही बूढ़े आदमी को शूट कर देता है, जिससे वो मारा गया। सिपाही कहता है कि इसका मुंह बंद करना जरूरी था, ये कुछ ज्यादा ही बोल रहा था। अब हम दो दोस्तों को गाड़ी में कहीं पर जाता हुआ देखते हैं। एक दोस्त तो ड्राइवर था, जबकि दूसरा खुद को Dampyr कहा करता था और यही कहानी का मेन कैरेक्टर है। वो बहुत शराब पिया करता था, एक शराबी था। ये दोनों अब एक गांव में पहुंच गए, जहां ड्राइवर दोस्त सबको लेक्चर देने लगा। कहता है कि आप लोगों के एरिया में एक वैम्पायर मौजूद है जो एक शैतान है और आप लोगों को उसे खतरा है, लेकिन आप घबराए नहीं, मैं अपने साथ एक ऐसे आदमी को लाया हूँ जो vampires का दुश्मन है और उसका नाम Dampyr है। वो वैम्पायर से लड़कर आप सब लोगों को बचा देगा। लेकिन Dampyr तो साइड में खड़ा होकर एक के बाद एक शराब की बोतल खत्म कर रहा था। दरअसल ये लोगों को झूठ मूठ Dampyr का कहकर उन्हें पागल बना रहे थे उनसे पैसे बटोरने के लिए। हकीकत में वो लड़का कोई Dampyr नहीं था, ये लोगों के साथ फ्रॉड कर रही थी। अब Dampyr एक दरवाजे के पास जाकर अजीबोगरीब उल्टे सीधे एक्शन करने लगता है। फिर उन्हें बड़े यकीन से कहने लगा कि वो वैम्पायर मर चुका है, आप लोगों को अब से कोई खतरा नहीं, सब लोग आजाद हैं। उधर वो सिपाही जब शहर में थी तो आधे अंदर मौजूद थे, जबकि दो बाहर पहरा दे रहे थे। अब बाहर वालों को एक लड़की की आवाज सुनाई दी जो मदद के लिए पुकार रही थी, इनकी तरफ भी आने लगती है। अब एक सिपाही जैसे उसके करीब गया, पता चलता है कि वो कोई आम लड़की नहीं बल्कि वैम्पायर है, जो इन्हें देखते ही अपने लंबे लंबे नाखून बाहर निकालकर एक का गला काट देती है। उसकी आवाज सुनकर बाकी सिपाही भी बाहर आ गए और वैम्पायर लड़की पर शूट करने लगती है। उसके साथ दूसरा वैम्पायर भी था, जो दोनों बहुत खतरनाक थे। हालांकि सिपाही इतने सारे थे, इन पर गोलियों की बारिश की जा रही थी, लेकिन सिर्फ ये दो vampires ही किसी के भी काबू आ ही नहीं रही थी और चार पांच सिपाहियों को मार गिराते हैं, उनका खून पी जाते हैं। अब जब वो गई तो हेड अपने कमांडर को कहता है कि इन vampires का खात्मा करने के लिए हमें Dampyr को बुलाना होगा, मैं एक Dampyr को जानता भी हूँ। ये सुन कमांडर कहता है तुम क्या पागल हो गई हो, कैसी फजूल बकवास कर रहे हो, कोई Dampyr शैम्पियर नहीं होता। हेड कहता है सर होता है, आपने देखा नहीं कि हमने अंधाधुंध गोलियां उन पर चलाई लेकिन उन पर कोई असर नहीं हुआ, तो आप फिर हमें कैसे बचा पाओगे? मेरी मानो तो उस Dampyr को बुला ही लो, मैं उसे अच्छे से जानता हूँ। जिस पर कमांडर मान गया। इसीलिए कुछ सिपाहियों को उस नकली Dampyr के पास भेजता है, उस शराबी के पास जो इस वक्त एक लड़की की लाश को दफन कर रही थी। सिपाही यहाँ आकर Dampyr और उसके दोस्त को पकड़ लेते हैं और ले आते हैं कमांडर के पास। कमांडर Dampyr से कहता है कि मैं तो नहीं जानता कि तुम कौन हो, पर इतना बता दो कि vampires कैसे मरते हैं। ये सुन Dampyr फौरन बोला, अरे पागल कैसी बातें कर रहे हो, ये vampires वगैरह कुछ नहीं होते, मैं तो बस ऐसी मनगढ़ंत बात बनाकर लोगों को पागल बनाता हूँ उनसे पैसे लेने के लिए। जिस पर हेड कहते हैं नहीं सर, ये छुपा रहा है, ये Dampyr ही है vampires का शिकार करने वाला। इसका सबूत ये है कि मैं इसे कब से जानता हूँ, पर इसकी उम्र नहीं बढ़ती, ये हमेशा से जवान है। जिस पर कमांडर कहता है ठीक है, ये चीज आज रात चेक कर लेती है। और अब वो Dampyr को ही कुर्सी पर बाहर बिठा देती है आज रात पहरा देने के लिए, इस सोच के साथ कि अगर वैम्पायर ने आकर इसे मार दिया तो ये आम इंसान होगा, लेकिन अगर इसने वैम्पायर को मार दिया तो फिर ये सच में ही होगा Dampyr। और फिर रात बाहर बैठकर भी Dampyr खूब शराब पीने में मस्त होता है। तभी अचानक उसे बिल्डिंग के अंदर से आवाज सुनाई दी गई। ये जब चेक करने अंदर गया तो वहाँ वही वैम्पायर लड़की थी जो उसे अपनी बातों में उलझाकर गले से लग जाती है और अब अपने बड़े बड़े दांत निकालकर जैसे उसका खून पीने लगी तो उसे तकलीफ होने लगती है। इसीलिए वो Dampyr को दूर फेंक देती है, क्योंकि सच में उसके अंदर Dampyr का ही खून था। वैम्पायर लड़की कहती है कि तुम्हारे अंदर से Dampyr के खून की खुशबू आ रही है, बताओ कौन हो तुम? अब तक Dampyr काफी डर गया था, वो जल्दी से वहाँ से भागने लगता है, लेकिन तभी कुछ vampires आकर उसका रास्ता रोक लेती है। वो उस पर हमला करने लगते हैं, लेकिन वो था Dampyr। उसका खून जैसे vampires को लगता है वो जलने लगे, जलकर राख बन जाते हैं और ऐसी सबकी मौत हो जाती है। अब हम vampires के राजा को देखते हैं, जिसका नाम गोरका था। उसके पास भी ताकतें थी, जिनकी मदद से उसने सभी vampires का दिमाग अपने कंट्रोल में किया हुआ था। वो सभी वैम्पायर से कहता है कि तुम उस Dampyr से लड़ ही नहीं पाए, इसलिए वापस आ जाओ। जबकि वैम्पायर लड़की को कहता है कि तुम वहीं रुको, मेरी नजर बंद कर Dampyr पे नजर रखना और वहाँ पर ही रहना। गोरका ने क्योंकि इनका दिमाग कंट्रोल किया हुआ था, इसीलिए वो अपने ठिकाने पर रहकर ही इन लोगों के जरिए वहाँ सब कुछ देख सकता था। यही वजह है कि vampires लड़की को Dampyr के पास ही छोड़ देता है। अगली सुबह कमांडर अपने साथियों के साथ बाहर आया, ये देखने की आखिर कल रात क्या हुआ होगा। उसे यहाँ vampires की जली हुई लाशें मिलती है, इसलिए वो सीधा Dampyr के पास गया। पूछता है कि आखिर तुमने इन सबको कैसे मारा। Dampyr जवाब देता है कि इन सब की एक वैम्पायर साथी अंदर भी मौजूद है जो मेरी दोस्त बन चुकी है। इसीलिए अब कमांडर अपनी टीम के साथ बिल्डिंग के अंदर जाने के लिए निकल पड़ता है। उसकी टीम काफी डरी हुई थी। कमांडर को कहती है कि हमें अंदर नहीं जाना चाहिए, चलो वापस चलते हैं, इन vampires शैतानों से कौन लड़े। पर कमांडर उनकी एक नहीं सुनता, बिल्डिंग के अंदर चला जाता है। पर यहाँ उसकी टीम गद्दारी पर उतर आती है। वैम्पायर लड़की को देखकर वो बहुत डर गई। अपने कमांडर को कहते हैं कि तुम्हें यहाँ आने का बहुत शौक था ना, इसीलिए अब तुम यही इस वैम्पायर के साथ रहोगे, तुम्हारे साथ Dampyr और उसका दोस्त भी होगा, हम यहाँ से जा रहे हैं। जो कहकर उन्होंने इन लोगों को यहाँ पर बंद कर दिया और यहाँ से जाने लगे। Dampyr अपने ड्राइवर साथी को कहता है कि देखो यहाँ पर बहुत खतरा है, इसलिए तुम भी उन सिपाहियों के साथ चले जाओ। पर उसके दोस्त ने साफ साफ मना कर दिया, ये कहकर कि मैं तुम्हारे साथ यही रहूंगा। लेकिन Dampyr ने जैसे तैसे उसे मनाकर सिपाहियों के साथ भेज ही दिया। जिसके बाद Dampyr उस लड़की से बात करने लगा जो अपना नाम अलेक्सा बताती है और कहती है कि मैं गोरका के लिए काम करती, वो मेरे दिमाग को भी कंट्रोल कर सकता है, पर मैं उससे बिल्कुल खुश नहीं, उसके साथ काम करना नहीं चाहती, बल्कि उसकी जान लेना चाहती हूँ, क्योंकि वो मुझसे गलत काम करवाता है जो मैं नहीं करना चाहती। Dampyr उससे पूछता है कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो, जिस पर वो कहती है कि तुम लॉर्ड ऑफ द नाइट के बेटे हो। लॉर्ड ऑफ द नाइट जिससे भी शादी करता है उससे तुम जैसे लोग Dampyr पैदा होते हैं। जिससे यहाँ हम समझ गए कि शुरुआत में जो Dampyr बच्चा पैदा हुआ था वो और कोई नहीं बल्कि यही था। आगे वो कहती है कि तुम Dampyr भी लॉर्ड ऑफ द नाइट की तरह बहुत खतरनाक होते हो, जिन्हें मारना बहुत मुश्किल है और तुम्हारी जान लेने के लिए सारे vampires तुम्हारे पीछे पड़े होते हैं। गोरका भी बिल्कुल ऐसा ही है, यही चाहता है, वो भी तुम्हें मारने के लिए तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ है। वो जान चुका है कि तुम यहाँ हो, तो अब तुम्हें मारने के लिए वो कुछ भी कर गुजरेगा। उधर कमांडर की टीम जंगल के रास्ते से आगे बढ़ रही थी। अचानक एक सिपाही को उल्टी लग जाती है। वो जब रुके तो किसी के होने का एहसास हुआ और अब जैसे उन्होंने देखा वहाँ खड़ा था गोरका, जो एकदम से उन पर हमला कर देता है। कुछ सिपाहियों को इशारे से ही वो जलाकर उड़ा देता है, जबकि कुछ को कैद करके अपने साथ ले गया था। उधर Dampyr की भी तबीयत खराब होने लगती है, क्योंकि उसे एहसास हो गया था कि गोरका मेरे आस पास ही है। साथ ही उसे ये भी पता चल गया था कि गोरका मेरे दोस्त और बाकी सिपाहियों को कैद करके अपने साथ ले गया है। Dampyr उनसे कहता है कि मुझे कैसे भी करके अपने दोस्त को बचाना है। ये सुन अलेक्सा कहती है कि मैं जानती हूँ गोरका उन्हें कहाँ लेकर गया होगा, इसलिए अब ये लोग वहाँ जाने के लिए तैयारी करने लगते हैं। अलेक्सा अपने पूरे जिस्म और चेहरे को अच्छे से कवर कर लेती है, क्योंकि वैम्पायर होने की वजह से अगर सूरज की रोशनी उस पर पड़ी वो जल जाए। जिसके बाद वो तीनों यानी Dampyr, कमांडर और अलेक्सा गाड़ी में बैठकर अपना सफर शुरू कर देते हैं। सफर करते करते क्योंकि इन्हें काफी देर हो गई थी तो एक जगह रुककर ये लोग आराम करने लगते हैं। Dampyr और कमांडर जब अकेले थी तो कमांडर उसे कहता है कि ये लड़की वैम्पायर है, इसलिए मुझे तो इस पर यकीन ही नहीं। उनकी ये बातें अलेक्सा सुन लेती है, हालांकि वो काफी दूर थी लेकिन ये उसकी ताकत थी, चाहे कोई कितना भी दूर से उसके बारे में बात करता वो सुन सकती थी। इसीलिए वो कमांडर को कहती है कि अगर मैंने तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाना होता या मारना होता तो मैं तुम्हें दस बार मार चुकी होती, समझे, इसीलिए आराम से रहो। Dampyr साइड में जाकर अपने जख्मों को देखने लगता है जो अपने आप ही भरने लगती है। ये देख उसके पास अलेक्सा बताती है कि ये देखकर तुम्हें अजीब लग रहा होगा है ना, लेकिन अब से तुम्हारे साथ यही होने वाला है, हमेशा चोट लगने पर तुम्हारे जख्म ऐसे ही खुद ब खुद भर जाया करेंगे। उधर गोरका ने कमांडर के सभी सिपाहियों को अपने पास कैद कर लिया था, जंजीरों से बांध कर। गोरका का साथी वहाँ कुछ सिपाहियों को पकड़ के लाता है जिन्हें गोरका अपना खून निकाल कर पिला देता है, ये कहते हुए कि आज से तुम भी मेरे सर्वेंट बन चुके हो, यानी उसने इनको भी वैम्पायर बना दिया था। उधर वो तीनों जब आगे बढ़ रहे थे तो कमांडर कहता है कि जब हम उस शहर में दाखिल होंगे तो तब vampires और गोरका का खात्मा कैसे करेंगे, क्योंकि इन गोलियों से तो उनका कुछ नहीं होगा। जिस पर Dampyr कहता है कोई मसला नहीं, उनसे निपटने के लिए मेरे पास एक हल है। वो सारी गोलियों को टेबल पर रखता है, फिर चाकू से अपना हाथ काट कर खून निकालता है और उन गोलियों पर डालने लगा। कहता है कि अब ठीक है, मेरे खून की गोलियां खाते ही सभी vampires जलकर मारे जाएंगे। तभी अलेक्सा कहती है मुझे भी गन चाहिए, लेकिन कमांडर ये सुनकर उससे बदतमीजी करने लगता है, जिस पर अलेक्सा को गुस्सा आ गया। यहाँ वो उसे अपनी ताकत दिखाती है, गले से पकड़कर दीवार के साथ लगाकर ऊपर कर देती है। फिर कहने लगी कि मैंने तुम्हें पहले भी कहा, मैं अगर तुम्हें मारना चाहती तो दस नहीं सत्तर बार मार चुकी होती, आई समझ, इसीलिए अब ज्यादा बनने की जरूरत नहीं है, आराम से रहो। ये देख Dampyr दोनों से कहते हैं अच्छा बस करो, लड़ाई खत्म करो, हमें अपना सफर फिर से शुरू करना है। ये लोग आगे बढ़े, जल्दी और शहर में पहुंच जाते हैं। इस शहर में भी तबाही मची हुई थी, साथ ही हर कोई वैम्पायर से भी डरा हुआ था। अलेक्सा कहती है कि हम आबादी से नहीं गुजरेंगे बल्कि बिल्डिंग्स के अंदर से जाएंगे। और अब जैसे ये एक बिल्डिंग के अंदर गई, अलेक्सा को महसूस हो जाता है जैसे हमारे पीछे कोई आ रहा है। वो कहती है कि मैं सब जान गई हूँ, गोरका ने हमारे पीछे अपने आदमी भेज दिए हैं। जल्दी गोरका के आदमी इनके सामने आ गई, जो और कोई नहीं बल्कि कमांडर के सिपाही थे, लेकिन अब सारे के सारे vampires बन चुके थे, इसलिए अब गोरका के साथी थे। वो आगे बढ़े इन पर हमला करने के लिए। कमांडर ने एक गोली चलाकर जैसे वैम्पायर को शूट किया, वो वैम्पायर जलकर भुन जाता है। जाहिर है इस पर Dampyr का खून जो लगा हुआ था। और फिर ऐसे करते करते ये सारे vampires को उन गोलियों की मदद से जला जला कर राख कर देते हैं। जो देख Dampyr काफी खुश हो गया, कहता है देखा मेरे खून की गोलियां काम कर गई ना, जिसके साथ ही उसकी टांग पर भी गोली लग गई। वो देखते हैं कि ये गोली अलेक्सा ने चलाई है, जो अब उनकी तरफ रन करके बढ़ने लगी। ये देखते हैं कि उसकी आंखें बिल्कुल काली पड़ चुकी है। वो दुखी होते हुए उनसे कहती है कि ये मैं अलेक्सा नहीं हूँ, बल्कि मेरे दिमाग को गौर का कंट्रोल करके मुझसे ये सब करवा रहा है। Dampyr उसकी गन पकड़ के कहता है कि तुम उसकी गुलाम नहीं हो और उसके कंट्रोल से बाहर आ सकती हो। उसका ये कहना ही था कि तभी अलेक्सा ठीक हो गई। कुछ देर के बाद वो छत पर गई ताकि कूद कर अपनी जान दे दे, लेकिन तभी उसे एक लड़की के चिल्लाने की आवाज आई जो मदद के लिए पुकारे। ये जब वहाँ चेक करने गई तो दो vampires ने लड़की पर हमला कर दिया था, इसीलिए अलेक्सा उनसे लड़ने लगती है। वो अपने नाखूनों से उनका गला काट कर फेंक के मारती है, जिससे दोनों vampires मारे जाते हैं। तभी यहाँ गौरका भी आ गया। वो अलेक्सा को कहता है कि तुम मेरे साथ गद्दारी क्यों कर रही हो, जिस पर वो कहती है मैं तुम्हारे गुलाम बन के नहीं रह सकती, तुम्हारी कठपुतली तो बिल्कुल नहीं बन सकती जिससे तुम जो चाहे करवा सकती हो। जिस पर गौरका को गुस्सा आ गया। वो अलेक्सा को मारने लगा, उसके गले से उठाकर दूर फेंक के मारता है, फिर उसे भी कैद करके अपने साथ ले गया। Dampyr और कमांडर फिर से अपना सफर शुरू करते हैं। Dampyr की टांग पर जहाँ गोली लगी थी उसका जख्म बिल्कुल ठीक हो गया था और अब ये उस जगह पर पहुंच जाती है जहाँ पर गौरका था। दोनों अलग अलग होकर पूरी बिल्डिंग को चेक करने लगे, लेकिन यहाँ कमांडर को कुछ होने लगा। उसे अपनी फैमिली की यादें आने लगती है क्योंकि ये सब गौरका की चाल थी। वो कमांडर के दिमाग को भी कंट्रोल करने लगा था। मौके का फायदा उठाकर वो कमांडर को भी कैद कर लेता है। जैसे कमांडर की आंखें खुली वो खुद को जंजीर से लटका हुआ पाता है, जिसके सामने अलेक्सा भी लटकी हुई। तभी यहाँ कमांडर का साथी आ जाता है जो अब वैम्पायर बन चुका था। वो अलेक्सा को तकलीफ देने लगा, आग के गोले से उसको जलाने लगता है। वो बेचारे तड़पने लगी। ये देख कमांडर को गुस्सा आ गया। वो अपने साथी को कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, छोड़ दो उसे, इधर मेरे साथ आकर निपटो। जिस पर वो वैम्पायर कमांडर के पास चला जाता है। ये जब बातें कर रही थी तो इस बीच अलेक्सा को मौका मिल गया था। वो अपनी जंजीर को खींचने लगती है ताकि ये टूट जाए, पर इस बीच वैम्पायर ने अपने बड़े बड़े नाखून कमांडर के अंदर घुसा दिए थे। इससे पहले वो फिर से वार करता, अलेक्सा जंजीर को खींच कर तोड़ने में कामयाब हो जाती है। वो फिर जंजीर से वैम्पायर के गले को जकड़ देती है। फिर वो दूसरी साइड पर जाकर जंजीर को वहाँ लपेट देती है। जैसे जोर लगाकर खींचती है वैम्पायर वही मारा जाता है। पर यहाँ अब अलेक्सा की तबीयत भी खराब होने लगती है। उसकी हालत मरने वाली हो गई थी, इसलिए कमांडर उसे अपना खून निकाल कर पिलाता है, जिससे वो ठीक हो गई और ऐसे इन दोनों की दोस्ती हो जाती है। Dampyr बिल्डिंग की छानबीन करते हुए आखिरकार गौरका के पास पहुंच जाता है। उसे देखते ही गौरका कहता है, आओ आओ लड़की, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। और अब वो अपनी खतरनाक ताकतों से Dampyr पर हमला कर देता है। पहले उसे दूर उठाकर मारता है, फिर पटक पटक के इधर उधर मारने लगा। उसे लड़ना तो दूर की बात, Dampyr तो अपना बचाव भी नहीं कर पा रहा था, वो टिक ही नहीं पाता। पर अब यहाँ हमले को रोककर गौरका कहता है कि तुम्हें मारने से पहले मैं तुम्हें किसी से मिलवाना चाहता हूँ। और तभी यहाँ वो Dampyr के दोस्त को लाता है जो भी अब वैम्पायर बन चुका था और अब वो गौरका के कंट्रोल में था, इसीलिए वो Dampyr पर हमला करवा देता है। पर जाहिर है Dampyr का खून काफी ताकतवर था। वो जैसे उसके दोस्त को लगा वो भी जल कर मारा गया। तब गौरका कहता है, लो, एक दोस्त ने दूसरे को मार दिया। तभी वो Dampyr पर भी हमला कर देता है। अपनी खतरनाक ताकतों से जैसे उसकी जान लेने लगा, पीछे कमांडर और अलेक्सा आ जाते हैं। तब गौरका कुछ देर के लिए Dampyr को छोड़कर उन पर हमला करता है। दोनों को अपनी ताकतों से दीवार के साथ लगा देता है। कहने लगा कि तुम भी अब अपने दोस्त Dampyr को अपनी आंखों के सामने मरता हुआ देखोगे, गवाही भी दोगे कि इसने कितनी चीखों पुकार की, पर बेचारा मारा ही गया। Dampyr जो बेहोश हो गया था, उसे एक सपना आता है जिसमें वो उन्हीं तीन औरतों को देखता है जो उसके पैदा होते टाइम उसके मॉम के साथ थी। वो Dampyr को कहती है कि तुम अब जाकर अपनी डैड से मिलो, यानी लॉर्ड ऑफ द नाइट से। और अब जैसे Dampyr आगे बढ़ा, सामने उसके डैड खड़े थे जो उसकी हौसला अफजाई करने लगते हैं कि तुम्हें खुद पर भरोसा रखना चाहिए मेरे बेटे, तुम्हारे अंदर मेरा लॉर्ड ऑफ द नाइट का खून दौड़ रहा है, गौरका जैसी दुश्मन तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकती। उठो मेरा बच्चा, हिम्मत कर। अपने डैड की ये सारी बातें सुनकर अचानक ही Dampyr का दिल जोर से धड़कने लगा, जिसके साथ ही उसके अंदर ताकतें भी आ जाती है। वो उठा और अब पूरे जुनून के साथ गौरका से भिड़ जाता है। वो उड़कर आया, जोर से गोरका को मुक्का मारता है। ऐसे कई सारे मुक्कों की बारिश वो गोरका पर कर देता है, जिससे अब यहाँ Dampyr उस पर भारी पड़ने लगा था, जबकि गोरका कमजोर होना शुरू हो गया था, क्योंकि Dampyr अब अपनी असली फॉर्म, असली जुनून में आ चुका होता है। उसे इतना ताकतवर पाकर गोरका भी अपने असली रूप में आ गया था, जो बहुत भयानक डरावना था। और अब दोनों ही एक दूसरे पर टूट पड़े। इनकी जबरदस्त लड़ाई छिड़ जाती है। उड़ उड़कर एक दूसरे पर हमले कर रहे थे, पर अपने खून वाले हाथों से जैसे Dampyr गोरका का गला पकड़ता है, वो भी जलना शुरू हो गया। Dampyr अपने दोनों हाथों का इस्तेमाल करने लगा, गोरका को जलाकर मार देता है और वो धुआं बनकर उड़ जाता है। अब ये तीनों जैसे ही जाने लगे, इनके सामने एक दरवाजा खुल जाता है। अंदर जब ये गए तो ये काफी पुराने वक्त का कमरा था, जिसके अंदर Dampyr के डैड की किताब पड़ी थी। साथ ही वहाँ उसके डैड की तस्वीर भी बनी हुई थी। यहाँ इन्हें पता चला कि वो सिर्फ एक गौरका नहीं था, बल्कि उस जैसे और भी कई सारे हैं। Dampyr कहता है कि कोई मसला नहीं, अब मैं गोरका का दुश्मन बन चुका हूँ, इसीलिए किसी भी गोरका को नहीं छोड़ूंगा। जिसके बाद वो अपने मिशन पर निकल जाते हैं सभी गोरका और उनके साथियों को मारने के लिए। इसी के साथ इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।